अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल taleem o terbeat ki dunya। मैं हूं मोहम्मद यासिर इकबाल। स्टूडेंट, हमारे पास exercise 11.2 का क्वेश्चन नंबर 8 है, जिसमें टू पार्ट है। पहला पार्ट मैंने लिखा है, इसके बाद नेक्स्ट पार्ट करेंगे। Use the law of cosine to prove. तो कह रहे हैं कि लॉ ऑफ कोसाइन को यूज़ करते हुए, जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया, कह रहे हैं कि इसको सॉल्व करते हुए यानी यूज़ करते हुए आपने ये चीज़ प्रूव करके देनी है। मतलब ये है कि ये मैंने एक जो कोसाइन लॉ ऑफ कोसाइन लिखा है ना, इसकी हेल्प से मुझे ये चीज़ बनानी है। तो अब हमने क्या करना है, इसमें प्लस वन इधर भी कर देना है और प्लस वन उधर भी कर देना है। तो ये इसके साथ देखो ऐड कर दिया मैंने वन, और इस साइड पे भी आपने क्या कर देना है, वन ऐड कर देना है। पहला स्टेप आपका बस इतना सा है कि दोनों साइड पे प्लस वन ऐड हो जाना है। तो प्लस वन ऐड करने से लेफ्ट साइड तो बन गई, सिर्फ राइट साइड को सिंप्लीफाई करना है तो हमारा आंसर आ जाएगा। एलसीएम ले लें, टू बी सी एलसीएम। अब देखें जो हमारा इस यहाँ पे जितनी भी वैल्यू लिखी हुई है b square plus c square minus a square, इसके नीचे जो डिनोमिनेटर है वही हमारा एलसीएम है, तो इसलिए ये वैल्यू एज इट इज आ जाएगी b square c square minus a square plus ये जो टू बी सी है जो इसके नीचे देखो डिवाइड हो रहा है, यही इधर जाके क्या हो जाएगा, वन से जब मल्टीप्लाई होगा, क्यों इसके नीचे कोई डिनोमिनेटर नहीं है, जिसके नीचे कोई डिनोमिनेटर नहीं हो एलसीएम उससे मल्टीप्लाई होता है, तो टू बी सी वन से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, टू बी सी हो गया। अब थोड़ी सी तरतीब <clears throat> इसको देते हैं, b square plus c square, ये जो टू बी सी है ना इसको इस साइड पे लाएंगे तो हमारे पास ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, और ये माइनस ए स्क्वायर को आपने इधर लिख देना है और divide by two b c. अब हमारे पास क्या हो गया, b square plus c square plus two b c हो गया, और ये माइनस ए स्क्वायर इसी तरह। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका फार्मूला बनेगा बी प्लस सी का होल स्क्वायर, और इधर बनेगा जी इसको आपने इस तरह लिख लेना है ए स्क्वायर, और इसके नीचे जो टू बी सी है वो आपने इसी तरह लिख देना है। अब, अब ये दोबारा मैं इधर लिख लेता हूँ क्योंकि लेफ्ट साइड साइड जो है कॉस अल्फा इक्वल टू, अब यहाँ इसकी जो इसके नीचे जो वैल्यू है ना वो मैं एज इट इज लिख देता हूँ, टू बी सी हो गया, ठीक है। अब आप देखें तो यहाँ ऊपर हमारे पास क्या बन गया, a square minus b square का formula, a minus b into a plus b, यानी ये पहले वाली वैल्यू लिखूंगा ए, ये ए मतलब ये पूरी वैल्यू है, ये पूरे का पूरा ए बनेगा, इसलिए ये first value minus second value आ जाएगी, और दूसरा first value b plus c, b plus c और प्लस क्या आ जाएगा ए, ठीक है। अब ये जो तरतीब है वही हम दे देते हैं, इस वाले फैक्टर को उसने पहले लिख दिया b plus c plus a, और इसको ज़रा बाद में लिख दें, वही आर्डर उसका बना दें जो उसने लिखा हुआ है, तो आपके पास जो है प्रूव हो जाएगा। यानी कि फर्स्ट उसने क्या कहा है कि भाई प्रूव करें, तो हमने प्रूव कर दिया, तो ये आपका इसके फाइनल आंसर आ गया जो कि प्रूव्ड, ठीक है। अब इसका जो सेकंड पार्ट है ना उसमें उसने यहाँ पे साइन लगा दिया माइनस का, तो जहाँ प्लस हुआ है वहाँ माइनस होगा।
तो वीडियो को पास करके ये उतार लें ताकि इसका जो दूसरा पार्ट है वो भी कर लें। अच्छा, तो इसका पार्ट टू आ गया, लॉ ऑफ कोसाइन मैंने लिख दिया। तो इसमें ना आपने क्या करना है कि वन माइनस कर देना है, तो क्या हो जाएगा cos alpha minus one b square c square a square two b c minus one. तो अब टू बी सी आपने एलसीएम ले लिया तो ये एज इट इज़ आ जाएगा b square c square minus a square minus ये जो टू बी सी है इस वन से मल्टीप्लाई होकर तो क्या हो जाएगा टू बी सी हो जाएगा। अब आपने क्या करना है कि b square plus c square, ये जो टू बी सी है ना इसको इसके साथ लिख दें, माइनस टू बी सी हो गया और ये माइनस ए स्क्वायर इस तरह, यानी इनका थोड़ा सा इन्हें आर्डर चेंज कर दिया, टू बी सी और इस तरफ जो है कॉस अल्फा माइनस वन। अब आप क्या करें कि यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका फार्मूला बन रहा है बी माइनस सी का whole square, cos alpha minus one is equal to b minus c का whole square minus a square divide by two b c. ये देखें यहाँ से लेकर यहाँ तक formula a square plus b, a square plus b square minus two a b, a plus b, a minus a minus b का होल स्क्वायर। ए से मुराद आपका बी है और बी से मुराद सी है। तो अब यहाँ पर आपका फार्मूला बन रहा है a square minus b square. तो अब एक दफ़ा इसको माइनस और एक दफ़ा इसको प्लस के साथ लिख देंगे। तो अब यहाँ पे देखिए क्या होगा जी, b minus c plus a, यानी कि first value plus second value and then first value minus second value, और नीचे आपने क्या लिख देना है टू बी सी, और इस तरफ आपके पास क्या है। अब यहाँ से एक स्टेप एक्स्ट्रा जो उसमें नहीं हुआ था इसमें होगा, वो क्या, वो ये देखें कि आप अगर देखें तो आपके पास ए माइनस बी, अच्छा प्लस, अच्छा ए प्लस, एक सेकेंड जी, हमारे पास लिखा हुआ ठीक है, सही है, बी प्लस सी, तो बी माइनस सी का whole square minus a square b a square, ठीक है, b minus c plus a, b minus c minus a. अच्छा, इसमें हमारे पास जो प्रूव है वो देख लेते हैं, ये a minus b plus c ठीक लिखा, a plus b minus c divide by two b c. तो अब यहाँ पे हमारे पास इनमें से एक जो है वो इक्वल आ चुका होगा, a a minus b plus c, a minus a plus b minus c, a plus b minus c, ये वाला मैं थोड़ा सा तरतीब से लिख दूँ, कॉस अल्फा माइनस वन, देखें कैसे, ये ए को मैं पहले लिख देता हूँ, फिर ये हमारे पास देखो बी है, कोई साइन नहीं है तो प्लस है, और ये माइनस सी है, ये बन गया, और इसको फिलहाल ऐसे ही रहने दें, b minus c minus a, ठीक है, और नीचे टू बी सी। अब आप देखें यहाँ पर a plus b minus c, ये देखें ये जो वैल्यू है ये वैल्यू मैंने बना ली, फर्क इसमें आ रहा है, तो इसको मैं ऐसा करता हूँ कि तरतीब भी दे देता हूँ।
काज अल्फ़ा माइनस वन, आपने क्या करना है, इस वैल्यू को पहले लिखें B minus C minus A, और इस वैल्यू को आपने बाद में लिख देना है A plus B minus C. Step एक इसलिए एक एक कर रहा हूँ, एक स्टेप में सारा कुछ हो जाता लेकिन इसलिए कर रहा हूँ ताकि समझ आए। ये देखें A plus B minus C बन गया, A plus B minus C, नीचे टू बी सी भी बन गया। अब यहाँ पे जो वैल्यू है ना इसके साइन का मसला है, कैसे, इधर ए और सी प्लस है जबकि बी माइनस है, जबकि इधर यहाँ पर जो ए, इधर ए प्लस है, इधर ए माइनस है, इधर बी माइनस है, इधर बी प्लस है, इधर सी प्लस है, इधर सी माइनस, इसका मतलब है कि माइनस कॉमन लेना पड़ेगा। अब आपने दोनों तरफ से माइनस वन कॉमन लेना है, माइनस वन इससे कॉमन लेना, जब माइनस वन कॉमन लेंगे तो जो काज है ये प्लस का है तो ये क्या हो जाएगा माइनस का, ये जो माइनस का वन है ना ये प्लस का वन हो जाएगा, ठीक है। और इस तरफ माइनस वन जब कॉमन लेंगे ना तो क्या होगा, ये बी क्या हो जाएगा माइनस का, सी और ए दोनों क्या हो जाएंगे प्लस के, क्योंकि जब भी आप साइन कॉमन लेते हो नेगेटिव तो उससे साइन आपके पास इन साइड जो वैल्यू होती है उसके चेंज हो जाती है। अब इसका क्या होगा कि ये जो माइनस वन आपने लिया था ना, ये वाला कॉमन, ये वाला माइनस वन इस माइनस वन से कट जाएगा। अब आपने क्या करना है, वन को पहले लिख देना है और माइनस काज अल्फा को बाद में लिख देना है, इक्वल टू। देखें आपके पास जो लेफ्ट साइड है देखें वो बन गई, पहले तो हमने इस तरह लिखी थी ना, लेकिन बाद में ये काम हमें करना पड़ा। अब देखें, अब तरतीब से लिखें A plus C minus B या A minus B plus C, तरतीब बन गई, A minus B plus C बन गया। उसी के साथ अगला जो है A plus B plus C और उसके नीचे हमारे पास क्या आ गया टू बी सी, और यही हमारे पास प्रूव करना था तो क्या हो गया प्रूव हो गया। तो यूँ हमारे पास, अच्छा इसको थोड़ा सा इसके बिल्कुल बराबर लिख देते हैं, वन माइनस काज अल्फ़ा, तो यूँ हमारे पास ये फाइनल जो है इसका आंसर आ गया। तो दो प्रूफ थे, दोनों हमने कर लिए। आई होप ये क्वेश्चन समझ आया होगा। इसमें कहीं भी किसी जगह कन्फ्यूजन है नीचे कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नए lecture के साथ, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।